हाय, मैं rashmi devarshi, Rashmi food twist में आपका स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए Cheesy pizza pav की recipe लेकर आई हूँ और ये recipe कभी भी आप खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए recipe फटाफट स्टार्ट करते हैं। ये हमें यहाँ Pav से बनाएंगे। Pav bhaji तो हम हमेशा खाते हैं, तो इस तरह का एक आप ट्राई कर सकते हैं इसको पिज़्ज़ा के रूप में। तो सबसे पहले हम इसका बटर बनाएंगे, गार्लिक बटर बनाएंगे। तो जो इसमें ऊपर स्प्रेड करेंगे, तो ये बटर मैंने मेल्ट करके रखा हुआ है। जितनी भी Pav लेनी हो उस हिसाब से आप ये बटर तैयार कर लें, गार्लिक बटर। और यहाँ पर आप यदि फ्रेश गार्लिक का यूज़ करेंगे तो बहुत टे-, अच्छा टेस्ट आएगा, और यदि नहीं भी हो तो आप अपना लहसुन की कलियाँ को बारीक बारीक काट के भी आप उसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने बहुत दो टीस्पून करीब फ्रेश वाला लहसुन लिया था, जिसको काट लिया है। इसको बटर में डालेंगे हम, दो टीस्पून होगा ये अप्रॉक्स। साथ ही साथ यहाँ पे बेसिल डालेंगे हम फ्रेश वाली, यदि नहीं भी हो तो आप ड्राई डाल सकते हैं। और बहुत थोड़ा सा पार्सले एक टीस्पून। जब आप इस तरह की कोई चीज़ बना रहे हो तो आप इस, इसके लिए आपके पास सामान होना ज़रूरी है, क्योंकि तभी इसमें वो टेस्ट आएगा जो, जो यहाँ बन, हम बत, मैं बता रही हूँ उसी तरह का टेस्ट आएगा। नहीं तो आप उसमें थोड़ा सा चेंज करते हैं तो थोड़ा सा टेस्ट में फ़र्क आता है फिर। तो आप जब भी कोई चीज़ ऐसी बना रहे हैं तो उसको, उसके लिए सामान आप ज़रूर अरेंज करें। और साथ ही साथ इसमें मैं डालूँगी, ये मेरा Spice rack है जिसकी मैंने Unboxing करी है, उसी का ये, ये Pizza Seasoning थोड़ी सी बटर में डाल दें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है बटर में इससे। थोड़ा सा Oregano, आजकल ये ईज़िली मार्केट में अवेलेबल हैं, और आपको यदि आपके मार्केट वहाँ पे शहर में ना मिलता हो तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, मिल जाती हैं ये चीज़ें। और ये Chilli Flakes बहुत थोड़ी थोड़ी सी डाल दें, one four one four teaspoon, क्योंकि हम बाद में ऊपर से भी थोड़ा थोड़ा सा मसाला डालेंगे। ये हमारा गार्लिक बटर तैयार है, इसको साइड में रख देते हैं एक बार। अब हम इसकी स्टफिंग तैयार करते हैं। एक बोल ले लें, उसमें हम सारी सब्जियां मिलाएंगे। यहाँ पर ये मैंने मिक्स करके सब्जियां रखी हैं जो हम ऊपर डालेंगे, जिसमें प्याज, लाल शिमला मिर्च और पीली शिमला मिर्च और हरी शिमला मिर्च है, बाकी इसमें कुछ भी नहीं है। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें जिससे कि आ-, आसानी होती है डालने में। तो इसमें थोड़ा सा मैंने अलग कर लिया है, अभी इसमें कुछ नहीं डालेंगे। बाकी हम इसकी जो स्टफिंग कर रहे हैं वो इस तरह से है, जिसमें हरी शिमला मिर्च, पार्सले, प्याज, पीली शिमला मिर्च और लाल शिमला मिर्च। अ, यदि आपके पास हरी शिमला मिर्च हो तो उससे भी आप बना सकते हैं, पर इनका एक अलग टेस्ट आता है इस मिर्च का। तो यदि आप के पास आ, ला सकें तो बहुत ही अच्छा होगा टेस्ट इसमें बनाने में। अब इन सब चीज़ों को पहले मिक्स कर लें।
यहाँ मैं एक एक टीस्पून ले रही हूँ, पार्सले एक टीस्पून। यदि पार्सले ना हो तो इसकी जगह आप हरा धनिया भी यूज़ कर सकते हो। एक टेबल स्पून प्याज, एक टीस्पून पीली शिमला मिर्च, एक टीस्पून लाल शिमला मिर्च। अभी मुझे इतने ही बनाना है, इसलिए मैं इसमें से क्वांटिटी कम कम ले रही हूँ। इनको पहले अच्छी तरह से मिला लें एक बार। इसमें जाएगा, ये आजकल अमूल में इस तरह के डाइस वाला चीज़ आ रहा है, ये इस तरह से मिल जाते हैं डाइस में आजकल चीज़। ये बहुत इजी हो जाता है इससे काम ये सब चीज़ों में। अब थोड़ा सा हम इसमें चीज़ डालेंगे, अंदर से भी थोड़ा सा चीज़ का टेस्ट आना चाहिए, दो टीस्पून, बाकी हम ऊपर डालेंगे। और ये है Pizza Sauce, ये होममेड Pizza Sauce है और इसका, इसकी recipe मैंने आप सभी के साथ शेयर करी है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। ये तीन टीस्पून करीब, यदि आपके पास बाज़ार की है तो आप वो भी ले सकते हैं। तीन टेबल स्पून करीब आप Pizza Sauce. और साथ ही साथ यहाँ पर ये, ये हॉट एंड स्वीट टमाटर चिली सॉस है, ये दो टीस्पून। इससे बहुत टैंगी टेस्ट आता है इसमें, Pav क्योंकि एकदम फीकी होती है तो उसमें थोड़ा सा और टेस्ट देने के लिए तो ये वाली सॉस आती है वो डाली है। इनको अच्छी तरह से मिक्स करें। सॉस में नमक होता है डाला हुआ है तो इसलिए नमक की ज़रूरत नहीं है इसमें। इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लें एक बार। बाकी इसमें मैं ये मेरी Spice rack का है ये सीजनिंग सॉल्ट, ये इसका टेस्ट बहुत स्ट्रॉन्ग होता है तो इसको बहुत कम डालें और ये बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे। तो वन फोर टीस्पून करीब ये, क्योंकि ये बहुत तेज़ होता है इसलिए इसमें बहुत कम डालना है इसको, पर लगता बहुत टेस्टी है ये सीजनिंग सॉल्ट। नहीं हो तो आप नॉर्मल सॉल्ट डाल सकते हैं यदि आपका कम लगता हो इसमें तो। अब ये है Pav लेते हैं हम। ये Pav का थोड़ा सा साइज़ यहाँ पे बहुत छोटा है तो हम इसमें कट नहीं कर पाएंगे, तो इसको हम इस तरह से कट करेंगे इसमें स्क्वायर, क्योंकि इसमें स्पेस नहीं है बिल्कुल भी भरने की। तो इस तरह से लेंगे इसको Pav को हम यहाँ से। तो कोई भी शार्प नाइफ लेके उसमें इस तरह से कट दें, इस तरह से कट लगा दें इसमें, जैसे हम ढोकले या कुछ काटते कट करते हैं उस तरह से। ये इस तरह से होगा जिसके अंदर हम स्टफिंग भरेंगे जो हमने रेडी करी है। पहले हम थोड़ा सा Pav में बटर लगा लेते हैं जिससे कि ये ड्राई ना लगे, क्योंकि इसका हमने चेंज किया है जगह, क्योंकि ये इधर भर नहीं सकते, कम, कम भरेगी फिर स्टफिंग। इसी तरह से सारे ही कर लें।
जितनी स्टफिंग भरेंगे उतनी ही टेस्टी लगेगा ये। और यदि आपकी Pav चौड़ी है ऊपर से तो आप ऊपर से भी इस तरह से कट लगा सकते हैं। Pav अलग अलग तरह की आती हैं, इसलिए इसमें भी बटर लगा दें। अभी मुझे तीन ही चाहिए, इसलिए मैं तीन का, तीन ही यूज़ कर रही हूँ। आपको जितनी भी क्वांटिटी में बनाना आप उसमें बना सकते हैं। अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। आप इसको थोड़ा सा ओपन करके इसमें इस तरह से भरते जाएं, चम्मच से करते जाएं इसको। जब भी काम करें तो हाथ अच्छे से क्लीन कर लें पहले, यदि हाथ लग रहा हो आपका तो। इसके अंदर जितने भी स्क्वायर हैं उसके अंदर इसको स्टफिंग को भरना है हमें। कुछ इस तरह से आप इसको भरें, जितना भर सकें उतना ही अच्छा लगेगा। यहाँ सभी Pav में चीज़ डाल ली है, और डाल लें जितना भी आपको पसंद हो उतना डाल सकते हैं आप इसमें, अपनी पसंद से चीज़ तो। अब इसमें थोड़ा सा हम सीजनिंग करेंगे, Oregano, pizza seasoning, chilli flakes हम बाद में डालेंगे। अब इसको मैं, मेरे पास ये मेरी ट्रे है, बेकिंग ट्रे, आपके पास जो ओटीजी में आती है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको ओटीजी में करेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। यदि आपके पास नहीं है तो आप इसको फ्राइंग पैन में भी आप आराम से इसको रोस्ट कर सकते हैं। हमको सिर्फ चीज़ मेल्ट करनी है और थोड़ा बेस जो है वो क्रिस्प हो जाए हमारा Pav का। और मैंने वहाँ पे अवन को 200 डिग्री सेल्सियस पर प्री हीट करने के लिए रख दिया है। 10 मिनट प्री हीट कर लें और फिर इसको 5 से 7 मिनट के लिए हमें बेक करना जब तक हमारी चीज़ मेल्ट ना हो जाए और नीचे का बेस जो है वो क्रिस्प ना हो जाए। तो मैं इसको बेक करने के लिए रख देती हूँ। जब तक बेक हो रहा है इसको मैं क्लीन कर लेती हूँ मेरे स्पेस को। यदि आप 200 डिग्री सेल्सियस पे पहले से 10 मिनट उसको प्री हीट कर लेंगे तो बहुत जल्दी वो चीज़ मेल्ट हो जाती है। और अवन सबके अलग अलग होते हैं, तो यहाँ पर तो मेरे 5 से 7 मिनट लगते हैं इसको बेक होने में। पर यदि आपको थोड़ा सा लगता है कि बेक पूरा ना हुआ तो आप उसको 10 मिनट भी रख सकते हैं, उस हिसाब से आप टेम्परेचर सेट कर लें। ये हमारे बेक होके हमने निकाल लिया अवन से। ये कुछ इस तरह से होगा। ये देखिए सारा ब्राउन सा हो गया, अच्छी तरह से ये क्रिस्प हो गया हमारा ये Pav. अब इसको हम सर्व करते हैं। अभी बहुत गर्म है तो बहुत केयरफुली करें इसको। और इसको मैं पार्सले से सजा रही हूँ, यहाँ पर गार्निश कर दें।
पार्सले नहीं हो तो हरा धनिया आप यूज़ कर सकते हैं। और ये सीजनिंग सॉल्ट है, ये ये बहुत टेस्टी लगता है, इसके ऊपर थोड़ा सा डाल दें। ये मेरा Spice rack है जिसकी unboxing की, उसी में ये मसाला है, बहुत टेस्टी लगता है, पर ये बहुत स्ट्रॉन्ग होता है वाला सॉल्ट, तो बहुत कम डालें इसको। तो लीजिए आप सभी के लिए तैयार है cheesy pizza pav. यदि आपको ये recipe अच्छी लगे और या पसंद आए तो आप इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। और यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें कि आगे जो भी recipe लेकर आऊँ वो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। Thank you.